स्नान एक ऐसी प्रक्रिया है जो औरतें सुबह सुबह करती हैं तो घर की बरकत होती है, घर की तरक्की होती है और घर में मनमान पैसा आता है। पति भी करोड़ों में खेलता है, उनकी जॉब सुरक्षित होती है, व्यवसाय में उन्नति होती है, हर तरह से घर में शुभ ही शुभ काम होते हैं। और महिला को अगर प्रातःकाल स्नान नहीं करती है, बारह बजे तक नहाती है, तो उस घर में उसके समान ही विषमताएँ व्याप्त हो जाती हैं और तरक्की में तरह तरह की बाधाएँ आती हैं। कुल मिला के जो स्नान की, हालाँकि शरीर की जो टेंडेंसी है उसके हिसाब से बात कर रही हूँ, किसी पर आरोपित नहीं कर रही हूँ कि सुबह नहाए, महिला हो या पुरुष, हर किसी को प्रातःकाल स्नान सूर्योदय के साथ में कर लेना चाहिए, इससे उनकी उन्नति होती है। महिला या हो, महिला हो या पुरुष, दोनों पर ये स्थिति लागू है। लेकिन अगर स्वास्थ्य साथ नहीं देता है तो कोई बात नहीं है, आप दिन में भी नहाते हैं तो और आपका मन शुद्ध है तो आपको तरक्की मिलने से कोई नहीं रोक सकता। आपके पास मनमाना पैसा बहाने मार मार के आता है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आज आपको बताने वाले हैं कि महिलाएँ स्नान करते समय ऐसा क्या करें कि उनको बहुत ज़्यादा तरक्की मिलते जाए और उनका पति उन्नति करते जाए। क्योंकि महिला जो होती है उसका जो एटीट्यूड होता है वो बहुत कुछ डिपेंड करता है पुरुष की जो तरक्की होती है उस पर। तो महिला घर का आधार स्तंभ होती है और महिला अगर सही है, उसका नेचर सही है, उसका चरित्र सही है, तो घर करोड़ों गुना उन्नति करता है और उसकी, उस घर की प्रगति निश्चित रूप से होती है। लेकिन महिला अगर चाल चलन की सही नहीं है और विरोधाभासी स्वर हर हर वक्त कहती रहती है तो उस घर की बर्बादी निश्चित होती है। तो महिलाएँ इस इस अपने कर्तव्य का निर्वहन बहुत पूर्णता के साथ करें, मेरा यही मानना है। और उनसे, इससे ही उनकी बरकत होगी और परिवार की भी बरकत होगी। और पति और जो बच्चे होते हैं, दो तीन चार पाँच कितने भी बच्चे हैं आपके, सभी बच्चे सेटल हो जाते हैं, सभी बच्चों की उन्नति होती है और सभी बच्चे तरक्की करते हैं। पति की तो उन्नति होती ही होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो स्नान पर केंद्रित है और इस स्त्री स्नान के वक्त ऐसा क्या करे, नहाते समय बाथरूम में ऐसा कहा क्या करे जो घर परिवार तरक्की करता रहे और उसको आनंद की भी प्राप्ति हो, उसको खुशी भी मिले। ऐसा भी होना ज़रूरी है क्योंकि जो बाथरूम में क्रिया करी जाती है वो बहुत ज़्यादा मजबूत होनी चाहिए और वो उसको खुशी देने वाली होनी चाहिए। महिला खुश रहेगी तो ही तरक, तरक्की होगी घर की और त, तो भी तरक्की बरकत होगी, तभी तरक्की होगी और तभी बरकत होगी। तो hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज मैं बहुत बड़े मन से, अच्छे मन से आपका स्वागत करती हूँ। आई होप आप सब खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ में होती हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और बहुत अच्छे मन से आपका स्वागत करती हूँ। तो आइए मेरे चैनल में और विज़िट करिए और सब्सक्राइब भी करिए अगर आप आज पहली बार आए हैं तो। और सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए, इसी तरह की बेहतरीन जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको भूमिका में कहा कि महिला का रोल हर घर में महत्वपूर्ण होता है। पुरुष भी आजकल महिलाओं के समान रसोई में काम करते हैं या महिलाओं के समान ही प्रातःकाल स्नान कर लेते हैं जल्दी, वो अलग बात है। लेकिन महिला सूत्रधार होती है, किसी भी परिवार की बुनियाद उसके कंधों पर होती है। बुनियाद से मतलब है उसका जो दायित्व है बहुत बड़ा होता है, विशाल होता है और उसको अपने दायित्व की पूर्ति के लिए बहुत सारा समय घर में व्यतीत करना पड़ता है। अगर वो ऑफिसर भी है, कहीं काम भी करती है, फिर भी उसकी जिम्मेदारियाँ कम नहीं होती हैं, बल्कि महिला इतनी सक्षम होती है कि दोहरी ज़िम्मेदारी वो बहुत खूबी से निभाती है। पति से कंधा से कंधे मिलाकर आज हर फील्ड में महिलाएँ काम कर रही हैं, जो इनके, उनके लिए शाबाशी के योग्य है। लेकिन आइए मूल बात पे आते हैं कि महिला बाथरूम में नहाते समय ऐसा क्या करे जो उसका परिवार खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहे। तो महिला को नहाते समय एक काम करना चाहिए, एक क्या मतलब दो तीन काम करने चाहिए। एक तो ये है कि जो पानी होता है बाल्टी का, उसमें अपने हाथ डिप करे, उंगली डिप करे और उंगली उसके सट, उससे सटाते हुए, बाल्टी से सटाते हुए कोई भी पवित्र मंत्र का जाप करे जो उसके घर की सुख समृद्धि में सहायक हो। वो श्री सूक्त का पाठ भी कर सकती है, लेकिन उसके पूर्व उसका स्नान करना आवश्यक है। मतलब स्नान कर, करने के बाद वो ये क्रिया उसको बाल्टी में पानी के ऊपर अपनी उंगली रख के कर रही है। और आप देखेंगे कि इसके प्रभाव से उसका शुक्र जागृत होता है, उसकी ज़िंदगी में शुक्र देव का आशीर्वाद उसको मिलता है और उनके आशीर्वाद से उसको बहुत सारे शुभ परिणाम जीवन में आते हैं। वो शुक्र देव का मंत्र भी जप सकती है, उससे भी उसको तरक्की प्राप्त होती है। मतलब उसको भी और उसके साथ साथ घर परिवार भी तरक्की करता है। क्योंकि हमारे शास्त्रों में ये विधान है कि गीले कपड़े गीले कपड़े पहनकर आप मंत्र जाप करते हैं तो बहुत जल्दी फलीभूत होते हैं। और अपना जो वस्त्रहीन पोज जो होता है आपका, वस्त्रहीन से मतलब आप आदि में नदी में अपना आधा शरीर डुबोकर अगर कोई मंत्र जाप करते हैं तो वो बहुत जल्दी फलीभूत होता है। तो ऐसा आप नहीं कर सकते हैं, पब्लिक प्लेस पर ऐसा पॉसिबल नहीं है। हालाँकि हमारे समाज में ऐसे कई नदियाँ हैं जिनमें पवित्र नदियों में स्नान का गौरव कई लोग प्राप्त करते हैं, लेकिन कई लोग शर्मीले स्वभाव के होते हैं। तो उन लोगों के लिए विशेष यह वीडियो है। तो उनको नहाने के बाद बाल, बाल्टी को ही गंगा, यमुना, सरस्वती या जो भी पवित्र नदी आप मानते हैं वह वो समझना चाहिए। हालाँकि इस इसका मंत्र भी है जो नहाने से पूर्व आपको जपना चाहिए, वो मंत्र भी आप जप सकते हैं नदियों का, उससे भी आपको लाभ लाभ रहेगा। लेकिन स्नान करते समय, स्नान कर लिया आपने, उसके बाद जो अवस्था आपकी होती है उसमें आप एक कोरा कपड़ा लपेट लीजिए। कोरा कपड़ा अपने बदन पे लपेट लीजिए एक वस्त्र के रूप में और मंत्र जाप करिए। कोई भी मंत्र जाप आप करेंगे जो आपको रटा हुआ है, जो आपके लिए शुद्ध उच्चारण के योग्य है, उस मंत्र को आप जपें, आप पाएँगे कि आपके घर में दिनों दिन तरक्की होती जा रही है, दिनों दिन आपकी बरकत हो रही है, दिनों दिन आप खुशियों को महसूस कर रहे हैं, दिनों दिन आपका मन प्रफुल्लित रहता है, ऐसी स्थिति आपकी हो जाएगी। तो ये आज का वीडियो आपके लिए ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना और कमेंट सेक्शन में आके बताना कि इस वीडियो से आपको कितने दिन में कितना लाभ मिला। मतलब कुल मिला के ये है कि आपको स्नान कर लेना है पहले और उसके बाद एक कोरा वस्त्र, कोरा कपड़ा या ओढ़नी अपने पूरे शरीर पर लपेट लेनी है और आप बाथ गाउन पहनकर भी कर सकते हैं ये काम, लेकिन आपको बाथ गाउन नहाने के बाद जो पहनना होता है वो धुला हुआ होना चाहिए। वैसे तो मैं प्रशस्त करूँगी एक कोरा कपड़ा किसी भी कलर का, पिंक कलर का कपड़ा ले लीजिए आप और पिंक कलर के जो कपड़ा होता है उसको पूरे बदन पे लपेट लीजिए और हाथ से जो दोबारा मतलब बाल्टी आप मांज लीजिए और उसमें पानी भर लीजिए, उसको आप अपनी उंगली का स्पर्श करिए और मंत्र जाप करिए। इससे आपका घर परिवार उन्नति को प्राप्त होगा और सुख की सुख आपके जीवन में आएगा और पैसा तो आपकी उंगलियों पे नाचेगा, ऐसी स्थिति आपकी हो जाएगी। गरीबी तो आपके नाम से कांपेगी, ऐसी स्थिति आपकी हो जाएगी। आपके घर में बहुत पैसा तुरंत आएगा। तो आज का वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना और कमेंट सेक्शन में आके बताना कि इस वीडियो से आपको कितने दिन में कितना लाभ मिला। मेरे यूट्यूब पर अन्य वीडियो भी अवेलेबल हैं जो पाँच हज़ार दो सौ की संख्या में हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। तो आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।